Chlorophyceae क्लोजेस्ट एंसेस्टर है लैंड प्लांट के। इनकी हैबिटाट जो होती है ये मोस्टली फ्रेश वाटर फॉर्म होती है और इसमें से कुछ मराइन भी होती है, जैसे एसिटाब्यूलेरिया इसका एग्जांपल है मराइन फॉर्म का। ये यूनिसेलुलर है और लार्जेस्ट प्लांट सेल भी है ये। अब इसमें हैबिटाट जो आती है एंडोजोइक और एपिजोइक दो टाइप की आती है। एंडोजोइक का मतलब जैसे किसी के अंदर रहना, जैसे हाइड्रा की बॉडी में ग्रीन एल्गी रहता है। कौन सा ग्रीन एल्गी? जो क्लोरेला। एपिजोइक होता है जैसे ग्रीन एल्गी का स्लॉथ बियर और मोलस्क की सेल पर रहना। अब जिसमें पिगमेंट होता है वो मालूम हमने पढ़ लिए थे, chlorophyll A, B, carotenoids, xanthophyll. But most abundant जो होता है, सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला वो क्लोरोफिल ए भी होता है और यही इसी वजह से क्लोजेस्ट होते हैं किसके, हायर लैंड प्लांट्स के। सेल वॉल जो होती है वो सेलुलोज और पेक्टोज से बनी होती है, सेलुलोज से इनर, पेक्टोज से आउटर। स्टोर फूड जो होता है स्टार्च होता है। स्टार्च हाँ, ये भी क्या होती है, एक क्वालिटी होती है हायर लैंड प्लांट्स की, तो तभी तो इन्हें क्लोजेस्ट एंसेस्टर का है लैंड प्लांट के। जो इनकी स्टोरेज बॉडी होती है वो पायरिनॉइड्स होती है। पायरिनॉइड्स किससे बनी होती है? प्रोटीन प्लस स्टार्च से, क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है। इसके मेंबर होते हैं क्लेमाइडोमोनास, क्लोरेला, वॉलवॉक्स, स्पाइरोगायरा, कारा और यूलोथ्रिक्स। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है थैलस की फॉर्म। यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं थैलस की फॉर्म से। तो यूनिसेलुलर फ्लैजिलेट एल्गी है, यूनिसेलुलर है, ठीक है, फ्लैजिला है मतलब मोटाइल है, उसका एग्जाम्पल है क्लेमाइडोमोनास। ये एग्जाम्पल, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे अब यूनिसेलुलर है पर इमोटाइल है, इमोटाइल मतलब फ्लैजिला नहीं होगा, फ्लैजिला नहीं होगा तो मोटाइल कैसे होगा? उसका एग्जाम्पल है क्लोरेला। तो क्लेमाइडोमोनास यूनिसेलुलर और मोटाइल, क्लोरेला है यूनिसेलुलर पर इमोटाइल। कॉलोनियल फॉर्म जो आती है फ्लैजिलेट भी होती है, मोटाइल भी होती है, वो होती है वॉलवॉक्स। और कॉलोनियल जिसमें नॉन मोटाइल होती है, कॉलोनी में है पर नॉन मोटाइल है, वो है हाइड्रोडेक्टाइल। स्पाइरोगायरा क्या है इसमें? फिलामेंटस अनब्रांच्ड एल्गी, पढ़ा था हमने ये, अब एक साथ अलग से पढ़ रहे हैं, इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं। कारा, कारा मल्टी सेलुलर है और वेरी डेवलप्ड एल्गी है, ब्रांच एल्गी है ये। फिलामेंटस फॉर्म जो है इसमें वो आती है यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा। यूलोथ्रिक्स फ्लैजिलेटेड होता है। इसमें एक ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्लोरोप्लास्ट की डाइवर्सिटी। शेप्स जो होती है ग्रीन एल्गी में क्लोरोप्लास्ट की, तो कप शेप क्लोरोप्लास्ट किसमें होता है? क्लेमाइडोमोनास में। डिस्कॉइड शेप, ये शेप है डिस्कॉइड, ये होता है क्लोरेला में। गिर्डल और हॉर्सशू शेप जिसको बोलते हैं, ये वाली शेप तो ये होती है यूलोथ्रिक्स में। और रेटिकुलेट क्रिस क्रॉस पैटर्न होना मछली के जाल जैसा, ये होता है इडोगोनियम में। और स्पाइरल होता है स्पाइरोगायरा में, वो इस टाइप का होता है। और स्टिलेट होता है स्टार शेप्ड क्लोरोप्लास्ट, वो जिग्नेमा में होता है, क्लोरोप्लास्ट इस तरह का होता है। अब इसमें आती है रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल जो होता है वो binary fission, fragmentation, spore formation, aplanospore, hypnospore, पता है हमें। बाइनरी फिजन में ये जो ये जो एसेक्सुअल होता है उसमें फ्रेगमेंटेशन सबसे ज़्यादा कॉमन होता है, और स्पोर फॉर्मेशन में जू स्पोर, और ये पता ही है हमें, पढ़ा हमने पहले। अब आया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, उसमें क्या होता है, आइसोनीसो ओगैमी होता है। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो होता है वो फ्रेगमेंटेशन और फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट टाइप के स्पोर्स होगा, ये मेन चीज़ है याद रखने की अब यहाँ पर। और एसेक्सुअल जो होगा वो फ्लैजिलेटेड जूस्पोर, जूस्पोर जो होंगे उन पे फ्लैजिला होगा और जूस्पोरेंजिया में प्रोड्यूस होंगे। ये दो चीज़ यहाँ इम्पॉर्टेंट है। अब एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक ये है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। तो हम पढ़ेंगे इसमें लाइफ साइकिल के बारे में। तो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होती है और कोई एक्सेप्शन नहीं है कि यहाँ पर डिप्लॉन्टिक है, ये डिप्लॉयड है, सारे हैप्लॉन्टिक होते हैं। All green algae show haplontic life cycle, no exception, ठीक है। All member tend to show dominant gametophytic phase, ठीक है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है, क्लोरेला, ये प्रोटीन में रिच होता है, स्पेस में यूज़ होता है, फूड ऑक्सीजन की तरह, सी ओ टू रिमूव करने का काम करता है। अब इसमें दूसरा आता है अलवा, जिसको सी लेट्यूस भी कहते हैं, ग्रीन एल्गी है ये भी, ये जापान में सलाद की तरह खाया जाता है। एक है स्पाइरोगायरा, ये फिलामेंटस फॉर्म है एल्गी की, इसे पॉन्ड स्कम और सिल्क और वाटर सिल्क भी कहते हैं।
Thanks for watching Binu Classes. Subscribe and share with your friends.